दोस्तों, अब आपके सामने ये जो LED MCPCB रखी हुई है, अब इसमें कितने वोल्ट की LED लगी है ये कैसे पता लगाया जाए, ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है। जब आपके पास बहुत सारे LED प्रोडक्ट्स आते हैं, कभी रिपेयर करने के लिए आते हैं, जैसे आपका FLOOD LIGHT हो गया, आपका STREET LIGHT हो गया, आपका बल्ब हो गया, आपका ट्यूब लाइट हो गया, तो उसमें कौन सी कितने वोल्ट की LED लगी है कैसे पता लगाया जाए। क्योंकि कई बार जो आपका STREET LIGHT होता है 24 वोल्ट का, जो 24 वाट का जो STREET LIGHT होता है उसमें 9 वोल्ट की लगी होती है, किसी किसी में आपकी 6 वोल्ट की लगी होती है। तो जब रिपेयर का टाइम आता है तो वो बड़ा मुश्किल समय होता है पता लगाना कि LED कौन सी लगी हुई है। तो चलिए दोस्तों, आइए मैं आज आपको यहाँ पे प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ कि आप कैसे पता लगाएं, और बहुत ही आसान है। इसके लिए आपको इस तरीके के एक LED टेस्टर चाहिए होता है जहां पे आप वोल्टेज और करंट को वेरी कर सके, वैसा LED टेस्टर आपको इसमें रिक्वायर्ड है। तो दोस्तों, वीडियो आगे बढ़ाने के पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, अभी ये जो LED PCB लगी हुई है, यहाँ पे मैं आपको अभी आ, टेस्ट करके दिखाऊंगा कि इसमें जो LED है वो कितने वोल्ट की है। उसके पहले आप ये जो टेस्टर है इसमें आप voltage सेट समझ लीजिए कि हम इसमें जो voltage है वो इतना मिनिमम देंगे कि सिर्फ LED के अंदर जो डायोड्स हैं वो सिर्फ ग्लो करें, क्योंकि अगर हमने voltage ज़्यादा दे दिया तो डायोड बहुत ज़्यादा ग्लो करेगा और ये कैमरे पे आप कैच नहीं कर पाएंगे। और दूसरा, आप हम जब इसको नंगी आंखों से देखते हैं बिना किसी गॉगल्स के तो आंखें ख़राब होने का डर होता है। तो इसलिए हमेशा voltage बहुत कम कर लेंगे और करंट को भी हम मिनिमम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, मैं यहाँ पे आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ। अभी आप देखिए यहाँ पे LED अभी ग्लो करेगी। दोस्तों ये देखिए, अब हमारे पास ये जो पीसीबी है, अब हम इसमें कैसे पता करें कि ये 6 वोल्ट है, 9 वोल्ट लगी है या 3 वोल्ट की लगी है। तो इसको पता करने के लिए बहुत ही सिंपल तरीका है। हम इसमें कुछ voltage सप्लाई करेंगे, लेकिन वो voltage इतना मिनिमम होगा कि इसमें सिर्फ जो LED के अंदर जो डायोड्स होते हैं वो बहुत हल्के से जलेंगे ताकि वीडियो पे कैप्चर हो सके। तो हमको ये समझ में आएगा कि इसमें 6 वोल्ट है, 9 वोल्ट है और 3 वोल्ट है। मैं आपको यहाँ पे प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। तो इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए, इसके लिए हमें एक LED, LED टेस्टर चाहिए। सो, जो LED टेस्टर है मैं भी आपको यहाँ पे दिखा दूंगा LED टेस्टर कैसा होता है, और उस पे हमें voltage सेट करना पड़ेगा। तो मैं आपको उसका एक voltage भी सेट करके यहाँ पे दिखा देता हूँ।
और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा वीडियो को बहुत लो रखा हुआ है, लाइट बहुत लो रखी है, वो कारणवश रखी है क्योंकि अगर मैं लो नहीं रखूँगा तो आपको यहाँ पे एलईडीज़ यहाँ पे नहीं दिखाई देंगी। सॉरी, एलईडी के अंदर जो लाइट्स हैं वो आपको यहाँ पे समझ में नहीं आएगी। अभी देखिए, चलिए मैं आपको यहाँ पे ये टेस्ट करके दिखाता हूँ। ये देखिए, आपको एलईडी के अंदर यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा, ये जो एलईडीज़ यहाँ पे जल रही हैं इसको आप ध्यान से देखिए, इसके अंदर आपको कितनी धारियाँ दिख रही हैं, एक दो तीन, तीन धारियाँ दिख रही होंगी आपको, एक दो तीन आपको धारियाँ दिख रही होंगी। ध्यान दीजिए, तो हर एक धारी जो होती है वो आपकी तीन वोल्ट होती है, यानी कि उसमें अगर 9 वोल्ट की एलईडी लगी होगी तो 9 वोल्ट में हमारे पास तीन डायोड्स लगते हैं। हर एक डायोड जो होता है वो तीन वोल्ट का रहेगा, तो तीन तीन छः, छः तीन नौ, यानी कि ये 9 वोल्ट की एलईडी है। ये देखिए, अभी ये 9 वोल्ट की एलईडी लगी हुई है। मैं आपको और ये देखिए, मैं मैं ट्राई करता हूँ। ये देखिए, आप ध्यान से देखिएगा, ये एक्चुअली ये वीडियो बनाना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि इसमें बहुत बारीक चीज़ है। मैं हल्का सा voltage और बढ़ाऊंगा तो शायद और थोड़ा सा दिखे बेटर। ये देखिए, ये आपको बहुत क्लियर हो गया। अभी आप देखिएगा, ये आप इसमें देखिए, ये देखिए, ये आपको अब बहुत क्लियर हो गया।
दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको आज के वीडियो में जो रोचक जानकारी दी गई है आपको बहुत पसंद आई होगी। और फटाफट कमेंट करके आप अपने विचार जरूर लिखिए कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा। और हाँ दोस्तों, क्या आप ये जानना चाहते हैं कि LED बल्ब के ऊपर जो परमानेंट मार्कर से मार्किंग कर दी जाती है उसको आप कैसे मिटा सकते हैं? फटाफट कमेंट करके अगर आपको सॉल्यूशन चाहिए तो फटाफट कमेंट कीजिए यस, यस और यस। मेरा नेक्स्ट वीडियो इसी पे होगा जहां पे मैं आपको सिखाऊंगा कि चुटकियों में कैसे परमानेंट मार्कर को मिटाया जाए। दोस्तों तब तक आप अपना ख्याल रखिए। नमस्कार, जय हिंद।